तो आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ और ये जो क्वेश्चन है ये मैंने क्लास इलेवन के maths के आर डी शर्मा की बुक से लिया हुआ है। चैप्टर का नाम है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो हमें यह क्या सॉल्व करना है, findthevalue of tan seven pi upon four. हमें यहाँ पर ये जो tan seven pi upon four है इसकी वैल्यू हमें यहाँ पर फाइंड करनी है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को मैं और इसको और ऊपर करती हूँ और मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखाती हूँ। सॉल्यूशन क्या है, हमें क्या यहाँ सॉल्व करना है, findthevalue of tan seven pi upon four, इसकी वैल्यू में फाइंड करनी है। तो सबसे पहले देखिए ये सेवन पाई अपॉन फोर ये किस एंगल में, एंगल का किस फॉर्मेट में है, ये रेडियन के फॉर्म में है। तो रेडियन के फॉर्म में है तो रेडियन को हम पहले डिग्री में कन्वर्ट करेंगे। पहचान क्या होती है रेडियन की, किसके साथ पाई लगा रहता है। तो वन रेडियन जो होता है one eighty upon pi degree के बराबर होता है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम कैसे डिग्री में कन्वर्ट करेंगे, जस्ट ये जो सेवन पाई अपॉन फोर है ना, ये रेडियन में है, डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए जस्ट वन एट्टी अपॉन पाई से इंटू कर देंगे और यहाँ पूरे में होल ब्रैकेट लगा के तब यहाँ डिग्री का साइन लगाएंगे। तो कन्वर्ट हो गया। अब देखिए ये पाई और पाई कैंसिल, और ये देखिए फोर से कट जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो हमारे पास क्या है यहाँ पर tan seven into forty five degree ये आया। तो इंटू कर लीजिए फोर्टी फाइव और सेवन, सेवन फाइव या थर्टी फाइव का फाइव है, सेवन फोर या ट्वेंटी एट है, twenty eight twenty nine thirty thirty one. तो कितना आया ये tan315, फिर से एक बार देख लीजिए, seven four twenty eight twenty nine, yes three hundred fifteen degree ये आया हमारे पास, ठीक है। अब ये आ गया हमारा डिग्री में हमने कन्वर्ट कर लिया। अब इस टाइप के क्वेश्चन को क्या करना पड़ता है ना, इस टाइप के क्वेश्चन को आप क्वाड्रेंट पहले बना लीजिए, ट्रिग्नोमेट्रिक क्वाड्रेंट जो चार क्वाड्रेंट होते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे बना लेती हूँ, ये हो गया, चार क्वाड्रेंट हो गए। ये होता है जीरो, ये होता है नाइन्टी डिग्री, देखिए जीरो डिग्री, यहाँ पे डिग्री का साइन लगाइए, ये होता है वन एट्टी डिग्री, ये होता है टू सेवेंटी डिग्री, और उसके बाद अगेन इसमें नाइन्टी ऐड करेंगे तो थ्री सिक्सटी। तो बस इतना ही एंगल आप लिखिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये first quadrant, second, third, fourth, इसमें ऑल पॉजिटिव, इसमें साइन कॉसिक पॉजिटिव, इसमें tan cot, tan cot positive रहता है, यहाँ पे कॉस और सेक पॉजिटिव रहता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए क्या है, tan315 है ना, तो tan315 है। आप ये देखिए कि इसमें आपको चार एंगल से मतलब रखना है, एक नाइन्टी, वन एट्टी, टू सेवेंटी, मैं यहाँ पे लिख दूँ चार एंगल कौन से, नाइन्टी डिग्री, वन एट्टी डिग्री और टू सेवेंटी डिग्री और थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो इन चारों एंगल को आप ध्यान में रखिए और इन चारों एंगल से इसको, इस वाले नंबर को कंपेयर कीजिए, किसके पास है और किससे, किस, किस एंगल से दूर है। तो हम देख सकते हैं कि ये 270 से बड़ा है और लेकिन 360 से छोटा है, तो हम 270 से इसको डिवाइड करेंगे इस वाले एंगल को, ठीक है। तो 270 से आप डिवाइड कर लीजिए इसको, तो ये वन ही टाइम्स आएगा, ठीक है। टू सेवेंटी माइनस कीजिए, यहाँ फाइव आया और ये क्या है, वो ये वन है तो यहाँ से कैरी लेंगे तो इलेवन में सात किया तो कितना आया, फोर आया। तो ये कितना आया, टेन। हम इसको किससे डिवाइड किया, टू सेवेंटी से, टू सेवेंटी से डिवाइड करने पर ये आया। अब इसके आगे जाएगा नहीं, तो अब इसको डिवी, divisor into quotient plus remainder के फॉर्मेट में लिखिए। आप डिवाइड करते थे लोअर क्लासेस में तो क्या करते थे, किसी भी नंबर को आप डिविडेंड रहता है ये, इसको divisor into quotient plus remainder के फॉर्मेट में लिखते हैं। तो यहाँ पे डिविजर क्या है, two seventy into quotient one है, प्लस रिमाइंडर कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ क्वोशेंट पे आप डिग्री का साइन लग, नहीं लगाएंगे, बाकी सब में आप ये देखिए डॉट देख रहे हैं, डिग्री का साइन है, ये आया हमारे पास। अब ये आ गया, अब उसके बाद इस पर ध्यान दीजिए। अब यहाँ पर क्वाड्रेंट से हम चेक करेंगे, दो चीजें चेक करनी है। पहला क्या चेक करना है कि जो tan है ये फंक्शन चेंज होगा कि नहीं, दूसरा निगेटिव साइन होगा कि पॉजिटिव साइन, दो चीजें देखनी। वो तो पहला फंक्शन चेंज होगा तो इससे समझेंगे, इससे ये क्या है, to seventy degree into one. यहाँ पर वन का मतलब क्या है कि 270 डिग्री एंगल का हमको एक राउंड लगाना है। तो कहाँ से शुरू करेंगे, जीरो डिग्री से। देखिए जीरो ये डिग्री है, इससे शुरू करेंगे, इससे हम राउंड लगाएंगे, एक चक्कर लगाएंगे तो कहाँ पहुंचेगा, 270 कहाँ आएगा, इस पर आएगा। देखिए इस लाइन पर आ रहा है ना, मैं इसको दूसरे कलर से आपको करके दिखाऊं। हम यहाँ से इसका राउंड लगाएंगे, एक चक्कर, भाई 270 इंटू वन का क्या मतलब है, एक चक्कर लगाना है 270 डिग्री का, तो जीरो से शुरू करेंगे तो कहाँ पहुंच रहे इस पर, तो ये लाइन ये किस पर पहुंचे, इस लाइन पर पहुंच रहे, ये लाइन है वर्टिकल लाइन, आप देख सकते हैं ना, ये लाइन क्या है, ये, ये, ये वर्टिकल लाइन है, वाई एक्सिस है, तो वर्टिकल लाइन बोलते हैं, तो इस पर पहुंच रहे हैं ना, तो वर्टिकल लाइन पर फंक्शन चेंज हो जाता है। फंक्शन क्या हो जाता है, चेंज। तो टेन है तो टेन का कॉट हो जाएगा। अब इसका यूज हो गया। अब ये जो एंगल है यहाँ पर लिख दीजिए। तो हमने पहला चक्कर लिया, फंक्शन क्या हो गया, चेंज हो गया। अब यहाँ प्लस और माइनस लगाना है, तो उसके उस, उससे हम कैसे, उसको हम कैसे पता करेंगे, तो यहाँ पर देखिए जहाँ पहुंचे हैं उसमें हमको कितना एंगल जोड़ना है, 45 डिग्री एंगल जोड़ना है। तो हम यहाँ पे पहुंचे हैं, एक राउंड लगा के यहाँ पहुंचे। अब इसमें आप 45 ऐड करेंगे, ये यहाँ पे, इसमें यहाँ से ये 270 है ना, इसमें 45 ऐड करेंगे तो इसमें पहुंचेंगे, जो कि क्वाड्रेंट है फोर्थ। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक केवल पॉजिटिव रहता है, बाकी निगेटिव, यानी कि ये टेन क्या है, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन में टेन लिखा हुआ है, तो कॉस सेक पॉजिटिव बाकी निगेटिव, यानी कि निगेटिव हो गया, यानी कि यहाँ निगेटिव साइन लगाएंगे। तो माइनस कॉट फोर्टी फाइव हमारा आया यहाँ पर, और माइनस कॉट फोर्टी, माइनस यहाँ लिखिए कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि tan seven pi upon four, जिसको कि हमने चेंज किया डिग्री में 315 डिग्री आया, इसकी वैल्यू क्या आई, माइनस वन। तो ये, ये, ये इसको हम चार तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए मैं इसको चार तरीके से आपको सॉल्व करके दिखाऊंगी, चारों में एंगल हमारा सेम आएगा। देखिए कैसे, हमारा जो पहला ये जो क्वेश्चन था मैं यहाँ लिख दूँ, जिसको मैंने डिग्री में कन्वर्ट किया था, तो डिग्री में कन्वर्ट करने पर क्या आया था, एक मिनट मैं फिर से देख लूँ जरा। हाँ ये टेन थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आया था, क्या आया था, tan315 में यहाँ पे लिख लूँ, क्या है, tan315 डिग्री आया। और मैंने इसको किससे डिवाइड किया था, चार एंगल मैंने क्या क्या लिखे थे, 90 डिग्री, 180 डिग्री, 270 डिग्री और तीसरा चौथा थ्री, ये चार एंगल। इस टाइप का क्वेश्चन जब भी आप डिग्री में कन्वर्ट कर देंगे तो ये चार एंगल यहाँ लिख दीजिए। तो मैंने इसको किससे डिवाइड किया था, इसको मैंने 270 से डिवाइड किया था। बचा ये 1 2 3 एंगल ना, ये एंगल। अब ये एक मेथड तो मैंने सॉल्व करके आपको दिखा दिया, एक एंगल से किससे डिवाइड किया था, 270 से। अब देखिए आप इसी नंबर 315 को आप 90 से भी डिवाइड कर लीजिए, 180 से भी डिवाइड कर लीजिए, 360 से भी डिवाइड कर लीजिए और फिर आप सॉल्व करके देखिए आपका जो आंसर है वो सेम आएगा, ठीक है। तो देखिए ये थ्री थ्री हंड्रेड फिफ्टीन जो है इससे बड़ा क्या है, 360, तो इस, इससे आप इसका यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये क्या है, बड़ा है इससे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, और एक ये हमारा सॉल्व हो गया 270 से हमने इसको डिवाइड कर लिया। अभी इसको 90 से भी आप डिवाइड करके देख लीजिए, तो 90 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आपका माइनस वन ही आएगा। तो चलिए मैं दिखा दूँ, ये 315 है ना, तो ये किससे जाएगा, टू, अ, नाइन जा एट्टीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और फोर नाइन जा, फोर से नहीं जाएगा थ्री से जाएगा, 270 आया तो 5 और यहाँ पे ये आया 45। अब इसको लिखेंगे कैसे, टेन, देखिए कितना है डिविजर 90, क्वेश्चन कितना आया है, देखिए 3 है, रिमाइंडर कितना आया 45 डिग्री। तो अगर आप इस नंबर को, ये जो नंबर है 350, इसको 90 से भी डिवाइड करके सॉल्व करेंगे ना तो वही आंसर आएगा, सेम ही आएगा जो इसमें आया था 270 से डिवाइड करने पर। तो अब देखिए ये इतना आया ना, अब यहाँ पर आप क्वाड्रेंट बना के चेक करना होगा, 0 है, 90, 180, 270 और ये क्या है 360, ठीक है। अब यहाँ पर मैं यहाँ पर दूसरा कलर लेके आपको समझा दूँ। हाँ ये देखिए ये, ये हो गया। अब ये देखिए क्या, इससे समझिए, यहाँ से समझ, समझना है। देखिए इत, इतना जब आप ब्रैकेट में लिख लेंगे ना divisor into question plus remainder, इसके बाद ना आपको दो चीजें समझनी है कि फंक्शन चेंज होगा कि नहीं, फंक्शन मतलब कि टेन चेंज होगा कि नहीं, दूसरा साइन देखना पॉजिटिव लगेगा कि नेगेटिव। तो फ-, पहला क्या फंक्शन चेंज करना है ना, तो फंक्शन चेंज करने के लिए आपको इससे समझना है जो मल्टीपल रहता है। देखिए 90 का मल्टीपल है ना ये, यहाँ पे 90 का मल्टीपल है तो इससे समझना है। तो देखिए और, और जो साइन चेंज करना है वो हम इससे समझेंगे प्लस 45 डिग्री से, वो हम अभी आगे समझेंगे, पहले इससे समझ लीजिए। 90 डिग्री इंटू 3, यानी कि यहाँ पे जो 90 डिग्री जो एंगल है ना उसका हमको 3 राउंड, कितना राउंड लगाना है, 3 राउंड लगाना है। तो देखिए जीरो, ये जीरो, ये देखिए 0 डिग्री, यहाँ डिग्री का साइन लगे, तो एक राउंड लगाए तो हम यहाँ पहुंचे, ठीक है। 3 राउंड लगाना है, देखिए 3 है ना, एक राउंड यहाँ लगाए, दूसरा राउंड लगाए तो यहाँ पहुंचे, तीसरा राउंड लगाए तो यहाँ पहुंचे। देखिए यहाँ पे इस लाइन पे पहुंच रहे हैं, 3 राउंड लगाएंगे। और ये है वर्टिकल लाइन वाई एक्सिस, तो वर्टिकल लाइन पे फंक्शन चेंज होता है, तो टेन है तो टेन का क्या हो जाएगा कॉट, कॉट के बाद आप ये वाला एंगल पहले यहाँ लिख लीजिए, तो फंक्शन का पता चल गया चेंज हो गया। अब साइन देखना है कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव, तो ये जो प्लस फोर्टी फाइव है इससे समझिए, हम पहुंचे कहाँ, 3 राउंड लगाए यहाँ पे पहुंचे, यहाँ पहुंचे ना। अब इसमें आपको प्लस फोर्टी फाइव जोड़ना है, तो आप यहाँ पे पहुंचे, यहाँ पे 45 जोड़ेंगे तो किसमें आएगा, इसी क्वाड्रेंट में तो आएगा ना, जो कि है फोर्थ क्वाड्रेंट।
जो कि फोर्थ क्वाड्रेंट, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक ही पॉजिटिव रहता है, बाकी सब निगेटिव, बाकी सब निगेटिव। तो ये हमारा टेन है ना, यहाँ इसको देखना है, इसको ये मत देखिएगा, चेक नहीं कीजिएगा, ये जो क्वेश्चन में जो फंक्शन लगा हुआ है ना टेन, इसको चेक करना है। प्लस फोर्टी फाइव ऐड किया, फोर्थ क्वाड्रेंट में आए, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक पॉजिटिव रहता है, तो आप इसको मत चेक कीजिएगा, ये चेक करना जो मेन क्वेश्चन है। तो ये यानी कि कॉस सेक छोड़ दीजिए, बाकी सब निगेटिव, यानी कि ये निगेटिव हो जाएगा फंक्शन, तो यहाँ निगेटिव लगाएंगे, देखेंगे इसको क्वाड्रेंट में, तो क्वाड्रेंट में तो कॉस सेक पॉजिटिव है, तो यानी कि टेन निगेटिव होगा, तो यहाँ निगेटिव लगाएं, तो माइनस कॉस फोर्टी फाइव क्या हुआ, माइनस वन, आ गया ना आंसर। तो ये टू सेवेंटी से भी सॉल्व करके मैंने आपको दिखा दिया, माइनस वन आया, नाइन्टी से भी कर दिया, अब वन एट्टी से करके देखिए, तो हमारा नंबर क्या है, थ्री हंड्रेड सिक्सटीन है ना, सॉरी थ्री हंड्रेड फिफ्टीन है, और किससे डिवाइड करेंगे, वन एट्टी से, ठीक है। तो वन एट्टी और आप इसको किससे डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड कीजिए, ठीक है, तो कितना होगा, टू से डिवाइड करेंगे तो थ्री सिक्सटी आएगा, ठीक है। अब इसमें से माइनस कीजिए, तो देखिए ये बड़ा नंबर है, तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी में से आप थ्री हंड्रेड फिफ्टीन माइनस कीजिए तो ये आएगा फोर्टी फाइव विथ नेगेटिव साइन, क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, हमने क्या किया, टेन थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को इसको किससे डिवाइड किया, वन एट्टी से, इससे डिवाइड किया, देखिए डिवाइड किया, तो अब डिवाइड करने के बाद आप इसको divisor into question plus remainder के फॉर्म में लिखेंगे। डिवीजर हमारा क्या, वन एट्टी इंटू क्वेश्चन कितना है, टू है, और रिमाइंडर क्या है, निगेटिव है, तो यहाँ निगेटिव साइन लगाएंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये थ्री हंड्रेड फिफ्टीन ही आएगा, ठीक है ना, आपको समझ में आ गया। अब इतना आ गया, अब हमको यहाँ देखना है कि फंक्शन चेंज होगा कि नहीं, तो इससे समझना है। तो यहाँ क्या one eighty two into two, यानी कि यहाँ पे वन एट्टी डिग्री एंगल का दो चक्कर लगाना है। तो पहला चक्कर हम कहाँ से, जीरो से शुरू करेंगे, तो यहाँ से शुरू किए तो ये एक, एक राउंड लगाए तो यहाँ पहुँचे, और क्योंकि दो राउंड लगाना है तो अब यहाँ से नीचे यहाँ पहुँचे, अब यहीं से शुरू करना है, तो दूसरा लग-, राउंड लगाएंगे वन एट्टी, तो वन एट्टी एंगल होना भी चाहिए। देखिए ये इतना वन एट्टी होगा, तो हम कहाँ पहुँचे, यहाँ पहुँचे, किस पे पहुँचे, जीरो पर पहुंचे, किस पर, जीरो, यहाँ पहुंचे, जो कि है हॉरिजॉन्टल लाइन, और हॉरिजॉन्टल लाइन पे फंक्शन चेंज नहीं होता तो टेन का टेन ही रहेगा। अब ये टेन के बाद क्या है, फोर्टी फाइव डिग्री लिखिए, तो फंक्शन पता चल गया। अब दूसरा हमें साइन देखना है, तो साइन देखने के लिए आपको इस पर ध्यान देना होगा, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ पर पहुंचे कहाँ, दो राउंड लगा के यहाँ पहुंचे। अब इसमें माइनस एंगल माइनस हो रहा है, एंगल माइनस कितना माइनस हो रहा है ना, तो माइनस के लिए हम नीचे की ओर जाएंगे। अगर यह, यह प्लस होता तो हम यहाँ से ऊपर जाते, लेकिन यह एंगल माइनस हो रहा है ना, तो जहां पहुंचे हैं वहां से आप माइनस करने का मतलब नीचे जाएंगे, तो नीचे जाएंगे तो हम किस में पहुंच रहे हैं, फोर्थ क्वाड्रेंट में। देखिए यहाँ से नीचे फोर्टी फाइव इसी में तो आएगा ना, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या रहता है, कॉस और सेक पॉजिटिव रहता है, बाकी सब निगेटिव, यानी कि ये निगेटिव रहेगा। यहाँ टेन है ना हमारा, तो कॉस सेक पॉजिटिव यानी कि ये टेन निगेटिव होगा, तो यहाँ साइन लगाए, तो माइनस टेन फोर्टी फाइव क्या आएगा, माइनस वन।